Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. आज मैं आपको ICMR की तरफ से होने वाली बम्पर रिक्रूटमेंट के बारे में बताने वाला हूँ। जी हाँ, ICMR मतलब Indian Council of Medical Research और इसका एक इंस्टीट्यूट है National Institute of Nutrition NIN। इसकी तरफ से बहुत सारी पोजीशंस निकली हुई हैं जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं और तो और ये पोजीशंस अलग-अलग स्टेट में निकली हुई हैं, तो आप जिस स्टेट में चाहें, आप जिस स्टेट के हैं उस स्टेट में अप्लाई कर सकते हैं एंड डिपेंडिंग अपॉन पोजीशन के बेसिस पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको वेस्ट बंगाल का दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पे ये वेस्ट बंगाल का है और इस एडवर्टीज़मेंट का जो नंबर दिख रहा है ADVT number 266 और डेट जो है इसकी 3/11/2023 है। अब ये वॉक इन इंटरव्यू की पोजीशन है और स्टडी, अ, जो प्रोजेक्ट का नाम है diet and biomarker survey in India DABS 1। और यहाँ पे जो रिक्रूटमेंट होगा वो कहाँ पे, अ, होने वाला है, बेसिकली इंटरव्यू होगा, वॉक इन इंटरव्यू 28/11/2023 से 30/11/2023 तक इंटरव्यूज़ चलेंगे। और ये कहाँ पे लोकेटेड होंगे, ICMR centre for ageing and mental health, block DP, sector 5, Bidhan Nagar, Salt Lake, Kolkata. और ये पिन कोड दिया हुआ है। टाइम जो दिया हुआ है वॉक इन इंटरव्यूज़ का वो 9:30 बजे सुबह से 11:30 बजे सुबह तक है। आप अपने ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स, लेटेस्ट फ़ोटो कॉपीज़ और, अ, एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह लेकर के यहाँ पे मेंशन है सारी चीज़ें, आप इसको पढ़ करके लेकर के इसको जाना होगा आपको on the set date of interview. अच्छा देखिए, अलग-अलग पोजीशंस के लिए अलग-अलग टाइम और इंटरव्यू वगैरह दिया हुआ है। अब जैसे कि जूनियर मेडिकल ऑफिसर के लिए, हालांकि इसके लिए आप, अ, अ, आप एलिजिबल नहीं होंगे मेरे हिसाब से, क्योंकि यहाँ पे M B B S, Ayush, B D S मांग रहा है। बट सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए आप में से बहुत सारे लोग एलिजिबल होंगे। यहाँ पे 4 पोस्ट्स हैं, एज लिमिट 30 ईयर्स है। अब यहाँ पे ये मैं एक बार बता देता हूँ, उसके बाद मैं अलग-अलग स्टेट्स के बारे में बताता चला जाऊँगा, क्योंकि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ऑलमोस्ट सेम है और जो आपको पेमेंट मिलेगा वो भी सेम होगा और टाइम, अ, ड्यूरेशन भी लगभग सेम है और पोजीशंस भी सेम ही है लगभग लगभग। तो सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की बात करूँ तो 4 पोस्ट्स हैं, अनरिजर्व 2 हैं, ओबीसी 1 है, एससी 1 है। और यहाँ पे साइंस के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, Biochemistry, माइक्रोबायोलॉजी वगैरह जिनके पास है। और, अ, फ्रॉम रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी ग्रेजुएशन होना चाहिए आपके पास, और post graduate degree in above specified subjects will be considered as 2 years of experience also. ठीक है, तो ये आपका, अ, हो जाएगा सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट के पोजीशन के लिए। आप अगर आप मास्टर्स फूड एंड न्यूट्रिशन में हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट्स उसके लिए भी मुझसे पूछते रहते हैं, तो आपका इंटरव्यू डेट ट्वेंटी नाइन्थ को है। 6 पोजीशन यहाँ पे हैं दी हुई है और masters M S C M P H in food and nutrition मांग रहा है। 44,450 प्लस 12,000 एफ डी ए मिलेगा। और अगर आप एंथ्रोपोलॉजी से रिलेटेड, एंथ्रोपोलॉजी से रिलेटेड हैं तो ये पोजीशन आपके लिए हो सकती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए प्रोजेक्ट असिस्टेंट फ्लियोबॉटनी, बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो एमएलटी वगैरह के हैं, वो कांटेक्ट करते रहते हैं, तो उनके लिए देखिए 4 पोजीशंस निकली हुई हैं। अगेन एज लिमिट वही है, consolidated salary 31,000 plus 12,000, 6 months का टेन्योर है।
इसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो फील्ड वर्कर की पोजीशंस भी ढूंढ रहे हैं। तो इसमें आपके पास बस ट्वेल्थ पास होना चाहिए आपको साइंस सब्जेक्ट से, और आपको फील्ड में वर्क करने के लिए आप विलिंग होने चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं आठ पोस्ट निकली हुई है और यहाँ पे eighteen thousand plus ten thousand F D A दिया जाएगा। सिक्स मंथ्स का पोजीशन या टेन्योर यहाँ पर भी है। तो ये मैंने आपको सबसे पहले वेस्ट बंगाल का दिखाया। आइए जल्दी से महाराष्ट्र का देख लेते हैं। अब बाकी सारी चीज़ें सेम हैं, देखिए बस यहाँ पे जो लोकेशन है कहाँ पे इनका इंटरव्यू होगा, तो deputy director health services campus bureau of nutrition Nagpur Maharashtra में सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक होगा। और अलग अलग इंटरव्यूज़ अलग अलग डेट हैं अलग अलग पोजीशंस के लिए। तो पहली पोजीशन जो है वो आपकी S R F food and nutrition है, वो एम एस सी जो M P H food nutrition वाला मैंने बताया था, दो पोजीशंस हैं। फील्ड वर्कर के लिए कुल मिलाकर के दो पोजीशंस हैं, एक साल का ड्यूरेशन फील्ड वर्कर का और एक साल का एस आर एफ का है। बाकी सारी चीज़ें वैसे की वैसी ही हैं। महाराष्ट्र में बस इतनी ही पोजीशंस हैं। आंध्र प्रदेश के बारे में, एपी के बारे में अगर मैं बताऊं तो आंध्र प्रदेश में आपका पाँच तारीख पाँच बारह five twelve twenty twenty three से आप यहाँ पे देख सकते हैं, five twelve twenty twenty three से यहाँ पे गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज राजा महेंद्रवरम आंध्र प्रदेश में होगा, साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह बजे सुबह। और अगेन पोजीशंस के बारे में देख लिया जाए तो पाँच तारीख को, पाँच बारह को, पाँच दिसंबर को जूनियर मेडिकल ऑफिसर और सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट, ये टेक्निकल असिस्टेंट वही Biochemistry माइक्रोबायोलॉजी वाला है, चार पोस्ट हैं, सिक्स मंथ्स का ड्यूरेशन है। नीचे आ जाइए S R F food and nutrition, वही फूड न्यूट्रिशन वाला है, सिक्स पोजीशंस हैं। और इसके बाद एंथ्रोपोलॉजी वाला दिया हुआ है अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो। और फाइनली जो है प्रोजेक्ट असिस्टेंट वाला पोजीशन है, एम एल टी की चार पोजीशंस हैं। फील्ड वर्कर की बात करूं तो आठ पोजीशंस दी हुई हैं। तो बाकी और कुछ भी पोजीशन यहाँ पे नहीं है। अगर हम बात करें एचपी की, एचपी यानी कि हिमाचल प्रदेश में क्या सिनेरियो है, हिमाचल प्रदेश में कहाँ पे होगा इंटरव्यू की अगर मैं बात करूँ तो इंटरव्यू आपका state institute of health and family welfare Kasupati Shimla में होगा, अट्ठाईस ग्यारह से लेकर के तीस ग्यारह तक आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। और वॉक इन इंटरव्यूज़ की डेट अगर मैं बोलूँ तो अट्ठाईस ग्यारह को पहला इंटरव्यू सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट वाला, चार पोजीशंस हैं। और यहाँ पे जो फिर नेक्स्ट जो मैंने आपको बताया था कि फूड न्यूट्रिशन वाला एसआरएफ की सिक्स पोजीशंस हैं, ये उनतीस तारीख को होगा इंटरव्यू। फिर एंथ्रोपोलॉजी का दिया हुआ है और उसके बाद अगेन प्रोजेक्ट असिस्टेंट फ्लियोबॉटनी यानी कि एमएलटी के लोगों के लिए तीस ग्यारह है। और उसके बाद फील्ड वर्कर की पोजीशन के लिए आठ पोस्ट्स हैं यहाँ पे, ठीक है, ये चेक कर सकते हैं। फिर पंजाब के लिए अगर मैं बात करूँ तो पंजाब का टाइमलाइन अगर मैं बता दूँ आपको तो, तो सबसे पहले गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अमृतसर में ये होगा और अट्ठाईस ग्यारह से तीस ग्यारह तक साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह बजे सुबह अलग अलग जो डेट्स हैं। तो अट्ठाईस ग्यारह को सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट वाला चार पोजीशंस हैं।
इसके बाद आप देख सकते हैं S R F food and nutrition वाला, अगेन सिक्स पोजीशंस हैं, एंथ्रोपोलॉजी दिया हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट आपका प्रोजेक्ट असिस्टेंट एम एल टी वाला चार पोजीशंस, अगेन फील्ड वर्कर की आठ पोजीशंस है। तो मोर और लेस आप देख सकते हैं सब में कॉमन ही है। तो केरला की बात करता हूँ तो केरला में आपका इंटरव्यू हो रहा है state nutrition office red cross Thiruvananthapuram में, केरला, और वही अट्ठाईस और तीस, अट्ठाईस से तीस तक। पोजीशंस की अगर मैं बात करूँ तो देखिए आप यहाँ पे सीनियर टेक्निकल वही चार पोजीशंस, फिर आपकी जो वो अट्ठाईस तारीख को है, ट्वेंटी एट्थ को सीनियर टेक्निकल वाली, ये फूड एंड न्यूट्रिशन वाली उनतीस तारीख को है, सिक्स पोजीशंस। फिर इसके बाद आपकी फ्लियो बॉटनी वाली है फोर पोजीशंस, और इसके बाद फील्ड वर्कर वाली है एट पोजीशंस। तो कॉमन चीज़ें हैं। अब इसके बाद छत्तीसगढ़ का निकला हुआ है, छत्तीसगढ़ में भी सेम डेट्स पे इंटरव्यू है, बस Pandit Jawaharlal Nehru memorial medical college में होगा और ये रायपुर में है। अगेन अट्ठाईस तारीख से शुरू हो रहा है, अट्ठाईस तारीख को वही सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट वाला चार पोस्ट्स, इसके बाद S R F food nutrition वाला छः पोस्ट, इसके बाद आपका एम एल टी वाला अगेन चार पोस्ट्स, और इसके बाद आपका फील्ड वर्कर वाला आठ पोस्ट। तो कॉमन है। बिहार के बारे में बात करते हैं, बिहार में भी सेम कॉन्सेप्ट ही है। I C M R Rajendra memorial research institute of medical sciences अट्ठाईस ग्यारह से तीस ग्यारह तक, साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह, ठीक है। और अट्ठाईस तारीख को आपका सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट होगा, चार पोजीशंस हैं वही। उसके बाद आप देख सकते हैं कि फूड एंड न्यूट्रिशन वाला छः पोजीशंस, एंथ्रोपोलॉजी में टू पोजीशंस थी, प्रोजेक्ट असिस्टेंट फ्लियोबॉटनी वाला चार पोजीशंस, एम एल टी वाला, और इसके बाद आपका अगर हम देखें तो यही है। तो दैट मीन्स अगर हम देखें फील्ड वर्कर की एट पोजीशंस थी। नेक्स्ट आ जाते हैं अरुणाचल प्रदेश में। If I am talking about Arunachal Pradesh तो यहाँ पे Tomo Riba institute of health and medical sciences twenty eight eleven से थर्टी इलेवन तक होगा, साढ़े नौ से सुबह साढ़े ग्यारह बजे तक। अगेन यहाँ पे वही एट ट्वेंटी एट्थ को सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट चार पोजीशंस, फूड एंड न्यूट्रिशन वाले में सिक्स पोजीशंस, एंथ्रोपोलॉजी वाले में टू पोजीशंस, और फिर फाइनली आपका जो प्रोजेक्ट असिस्टेंट की जो एमएलटी वाली पोजीशंस हैं फोर और फील्ड वर्कर की आठ पोजीशंस हैं। ठीक, तो ये अरुणाचल हो गया। मेघालय में भी कुछ सिमिलर है, बस मेघालय में मैं ये बता देता हूँ आपको, department of community medicine north eastern Indira Gandhi regional institute of health and medical sciences Shillong में होना है, सेम टाइम ड्यूरेशन में और सेम टाइम पे। अब यहाँ पे भी देखिए आप सेम पोजीशंस दी हुई हैं, फोर पोजीशंस, फिर इसके बाद आपकी सिक्स पोजीशंस, फिर टू पोजीशंस, फिर आपकी अगेन जो यहाँ पे प्रोजेक्ट फिलियोबॉटनी है चार पोजीशंस एमएलटी वाली और फील्ड वर्कर के लिए आठ पोजीशन दी हैं। फाइनली तमिलनाडु का है, तमिलनाडु में आपका ICMR national institute of epidemiology second main road Tamil Nadu housing board Ayapakkam Chennai. Again time वही है, सेम टाइम।
Senior technical assistant four positions और food and nutrition six positions, anthropology two positions, project assistant palaeobotany MLT के लिए चार पोजीशंस टोटल, फील्ड वर्कर के लिए आठ पोजीशंस हैं। तो यहाँ पे आपने देखा कि कितनी नागालैंड के लिए भी एक बार मैं फाइनल बता देता हूँ। नागालैंड में आपने देखा कि Nagaland institute of medical science and research ये कोहिमा में है और यहाँ पर भी आप देखिए कि सेम फोर, इसके बाद आपका सिक्स, उसके बाद टू और उसके बाद फोर और उसके बाद एट। तो इनका सेम क्राइटेरिया है। उत्तराखंड की बात कर लेते हैं। उत्तराखंड में all India institute of medical sciences Rishikesh में होगा, सेम टाइम ड्यूरेशन में। और इसके बाद आपका यहाँ पर भी four positions, six positions, two positions, फिर फोर पोजीशंस और फिर फाइनली आपका एट पोजीशंस है। तो सेम कॉन्सेप्ट लिया गया है अलग अलग स्टेट्स में ताकि वो रिक्रूट कर सकें अलग अलग जगह पे। तो उम्मीद है कि आप ज़रूर अप्लाई करेंगे। अगर आप यहाँ पे एलिजिबल हैं तो, आप इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर अप्लाई करिएगा। अगर इस वीडियो से आपको बेनिफिट हुआ हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much and have a good day.